Photography के तीन बेसिक्स होते हैं, Shutter Speed, ISO और अपर्चर। तो इन तीनों को मिलकर एक बनती है एकदम बेस्ट और अच्छी फ़ोटो। तो अगर इन तीनों के बारे में आपको पता नहीं है तो आपको क्या होगा, मतलब मैनुअल Photography करने में थोड़ी सी दिक्कत होगी या फिर आपका फ़ोटो इतना अच्छा नहीं आएगा। और फॉर एग्जांपल अगर आप अपने गर्लफ्रेंड के फ़ोटो खींचते हो और आपके गर्लफ्रेंड को पसंद नहीं आते तो आपकी गर्लफ्रेंड बोलेगी तू मत खींच, तू रहने दे, तेरे से नहीं हो पाएगा, और फिर आपको बोलेगी पहले फुर्सत में निकल, और फिर आपके दोस्त से फ़ोटो खिंचा लेगी। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, इसलिए आपको क्या करना चाहिए, इस वीडियो को लास्ट तक देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताऊंगा Shutter Speed के बारे में और ISO और अपर्चर के बारे में अगले दो वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। तो अगर आपको अच्छे फोटोज़ खींचने हैं और आपके गर्लफ्रेंड से आपको बेइज्जती नहीं करवानी है तो आपको क्या करना चाहिए, इन तीनों चीज़ों के बारे में जान लेना चाहिए, क्योंकि ये होते हैं Photography के बेसिक्स। अगर आपको ये आ गए तो समझ लो आप एकदम प्रो फोटोग्राफर बन गए। तो क्या होता है Photography में, Camera में मैनुअल मोड होता है और ऑटो मोड होता है। मोबाइल का Camera होगा या फिर Photography का जो भी DSLR होगा, उनमें क्या होता है, दोनों मोड होते हैं। तो ऑटो मोड में क्या होता है, Shutter Speed, ISO और अपर्चर Camera खुद सेट कर लेता है, आपने को कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती है, सिर्फ आपको बटन दबाना होता है और फोटो आपके गर्लफ्रेंड का हाजिर है। तो ऐसा अगर आप करेंगे तो आपकी मतलब इतनी ज़्यादा इज्जत नहीं होती है। आप एकदम मतलब जो भी काम करने वाले होते हैं ना, जो भी उनको मतलब ऐसा होता है कि उनको सिर्फ उतना काम दिया है उतना काम करने का और निकल जाने का, तो ऐसा क्रिएटिव मोड में नहीं आ पाते हो अगर आप ऑटो मोड में अगर आप फोटो शूट करते हो तो। अब मैं बताता हूँ आपको Shutter Speed के बारे में। तो क्या होता है, हमारे Camera में एक सेंसर होता है तो जिस पे लाइट पड़ती है और फिर हमारा फोटो कैप्चर हो जाता है। तो फॉर एग्जांपल मेरे फेस पर ऐसी लाइट पड़ रही है और ये लाइट रिफ्लेक्ट होकर Camera के सेंसर पर पड़ रही है और फिर उसका फोटो एकदम सेव हो जाता है। तो ऐसा होता है। तो हमारे और सेंसर के बीच में होता है एक शटर, तो शटर जितने देर तक खुला रहता है उतनी लाइट भीतर जाती है और उतना एकदम ब्राइट फोटो आ जाता है। तो इस Shutter Speed के साइड इफेक्ट भी है। अगर हम Shutter Speed कम कर ले, यानी कि छोटा नंबर जो Shutter Speed होता है 1 बाय छोटा नंबर, तो क्या होता है शटर बहुत देर तक खुला रहता है, यानी कि जो भी Shutter Speed नापी जाती है वो 1 बाय नंबर होता है, यानी 1/80, 1/50। तो जितना छोटा नंबर होगा 1 बाय फॉर एग्जांपल 50 होगा, तो क्या होगा, ये Shutter Speed बहुत ज़्यादा हो गई। तो इसकी वजह से क्या होता है, शटर बहुत देर तक खुला रहता है और उसमें बहुत ज़्यादा लाइट जाती है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ से यहाँ तक मूव कर रहा हूँ और शटर बहुत देर तक खुला है, तो क्या होता है, जब शटर बहुत देर तक खुला है तो ऐसा मोशन ब्लर आ जाता है। तो इसको अवॉइड करने के लिए क्या करना है, आपको एकदम परफेक्ट Shutter Speed रखनी है जो भी आपकी कंडीशन है Photography की। फॉर एग्जांपल अगर आप एक्शन सीन कर रहे हो तो आपको क्या करना होगा, 1 बाय बड़ा नंबर रखना होगा, यानी 1/300 Shutter Speed रखनी होगी। तो क्या होगा, आपका जो एक्शन सीन होगा वो फोटो में अच्छी तरह से कैप्चर हो पाएगा, एकदम फ्रीज हो जाएगा। तो अगर आप एक्शन सीन में अगर Photography कर रहे हो, आपको एकदम स्टिल करना है सब्जेक्ट, यानी कि एकदम स्टॉप करना है, तो क्या करना है, आपको एकदम ज़्यादा Shutter Speed रखनी है। और अगर आपको मोशन ब्लर कैप्चर करना होगा तो आपको Shutter Speed कम रखनी पड़ेगी। तो ये रहा एग्जाम्पल फोटो का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो Shutter Speed एकदम ज़्यादा है, यानी कि शटर बहुत देर तक खुला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मोशन ब्लर आ गया है इस सब्जेक्ट में। और इस फोटो में आप देख सकते हो कि Shutter Speed बहुत ज़्यादा है, तो ये सब्जेक्ट एकदम फ्रीज हो गया है। तो ऐसा होता है Shutter Speed. तो हमारे नीड के हिसाब से Shutter Speed सेट करनी है और अपर्चर और ISO set करके एकदम ब्राइट और अच्छा फोटो क्लिक करना है। तो ये होता है रोल Shutter Speed का हमारे Photography में। तो अगर आप एकदम अच्छी Photography नहीं करोगे, फॉर एग्जांपल आपकी गर्लफ्रेंड एकदम वॉकिंग एक्शन में है और आप ऐसा फोटो खींच रहे हो मैनुअल मोड में और आपकी Shutter Speed एकदम बहुत ज़्यादा है, यानी कि बहुत देर तक शटर आपका खुला है, तो आपका ऐसा मोशन ब्लर कैप्चर हो जाएगा और फिर आपकी गर्लफ्रेंड आपको रिजेक्ट कर देगी, बोलेगी तो कैसे भी घटिया फोटोज खींचता है, तेरे से ना हो पाएगा, निकल पहली फुर्सत में निकल। तो ऐसे आपको इंसल्ट आपकी नहीं करानी है। तो आपको क्या करना चाहिए, एकदम अच्छी Shutter Speed एक्शन के हिसाब से चूज करनी है और उसके हिसाब से आपको फोटोज खींचना है। तो बस आज के वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। अभी मैं ISO और अपर्चर के बारे में अगले दो वीडियो बनाने वाला हूँ, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना अगर आपको पसंद आया तो, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना जिनको भी ऐसा Photography में इंटरेस्ट है अपने गर्लफ्रेंड के अपने सेल्फी से ज़्यादा, तो उनके साथ इस वीडियो को शेयर करना और उनको सिखाना। अगर आपको रिजेक्ट नहीं होना है तो इस वीडियो को देख लो और Shutter Speed क्या होती है जान लो। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि हम इसी तरह से ऑनलाइन अर्निंग, गैजेट्स रिव्यू और टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियोस लाते रहते हैं, आपको नए नए चीज़ों के बारे में सिखाते रहते हैं। तो मिलते हैं ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्माइलिंग, बाय बाय।
करना तू होर बर्बाद।